नीਹਾਂ 'ਚ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਗੋਬਿੰਦ ਲਾਲ।
guru gobind singh के बेटे को दीवार में चुनवा दिया गया था। दोस्तों, हमारा इतिहास कितना ज्यादा अनोखा है ना, जहां हमें एक से बढ़कर एक वीर सपूतों के बारे में पता चलता है। भला किसने सोचा था कि सिखों के 10वें गुरु गुरु गोविंद सिंह के छोटे बेटे जोरावर सिंह और fateh singh को मुगल सिर्फ इसलिए मौत के घाट उतार देंगे क्योंकि उन्होंने इस्लाम धर्म कबूल करने से मना कर दिया था, वो भी मात्र 7 साल की छोटी सी उम्र में। जी हाँ, जब यह हादसा हुआ तो गुरु गोविंद सिंह के बेटे जोरावर सिंह की उम्र मात्र 9 साल की थी और उनके सबसे छोटे बेटे fateh singh की उम्र केवल 7 साल की थी। जब उनकी मौत हुई तो चारों तरफ हाहाकार मच गया और फिर गुरु गोविंद सिंह ने यह ऐलान कर दिया कि यह घटना मुगल काल के पतन का कारण बनेगी। तो क्या था पूरा मामला, चलिए जानते हैं। दोस्तों, इस कहानी की शुरुआत होती है साल 1665 में, जब सिखों के 9वें गुरु गुरु teg bahadur ने आनंदपुर साहिब की स्थापना करी, जो कि पंजाब के रूपनगर जिले में पड़ता है। गुरु teg bahadur का बढ़ता प्रभाव देखकर मुगल बादशाह aurangzeb ने साल 1675 में उन्हें मृत्यु दंड दे दिया था ताकि वे सिख समुदाय को आगे न ले जाएं। लेकिन फिर आते हैं गुरु गोविंद सिंह जी, जो कि सिखों के 10वें गुरु बने। गुरु के नाम पर आनंदपुर में सिखों का जमावड़ा लगने लगा। 1699 में उन्होंने यहाँ खालसा पंथ की शुरुआत की और उन्होंने खालसा के 5 सिद्धांत दिए, जिन्हें आज 5 ककार कहा जाता है, जिनका मतलब क शब्द से शुरू होने वाली उन 5 चीजों से है जिन्हें गुरु गोविंद सिंह के सिद्धांतों के अनुसार सभी खालसा सिखों को धारण करना होता है। जहां गुरु गोविंद सिंह ने सिखों के लिए 5 चीजें अनिवार्य की: करी, केश, कड़ा, कृपाण, कंघा और कच्छा। इन चीजों के बिना खालसा वेश बुरा नहीं माना जाता। यहां तक कि उन्होंने आनंदपुर में खालसा आर्मी की ट्रेनिंग भी शुरू कर दी, जिसका खास स्वरूप hola mohalla के रूप में देखने को मिलता है। असल में hola mohalla होली के समय 3 दिन का उत्सव होता है। हालांकि 1699 में खालसा पंथ की शुरुआत के साथ ही एक बार और aurangzeb की नजर आनंदपुर साहिब पर पड़ी। आसपास के राजाओं को भी सिख आर्मी से खतरा महसूस हो रहा था, इसलिए उन्होंने आनंदपुर को चारों ओर से घेर लिया। aurangzeb ने पैंदा खान के नेतृत्व में 10,000 की सेना को आनंदपुर पर धावा बोलने के लिए भेजा, पर इस जंग में मुगल सेना को हार का मुंह देखना पड़ा क्योंकि सिख सैनिकों ने उनकी बैंड बजाकर रख दी थी, जिसके बाद उन्हें मुंह छुपाकर वापस लौटना पड़ा। हालांकि इसके 4 साल बाद यानी कि 1704 में मुगलों ने एक बार और आनंदपुर पर धावा बोला। मई 1704 में वजीर खान आनंदपुर पर डेरा डालने पहुंचे। 6 महीनों तक उन्होंने आनंदपुर की घेराबंदी करके राशन की सप्लाई काट दी और अंत में aurangzeb ने गुरु गोविंद सिंह और उनके परिवार को आनंदपुर से बाहर निकलने का मार्ग दिया और वादा किया कि मुगल फौज उनका पीछा नहीं करेगी। गुरु गोविंद सिंह ने aurangzeb पर भरोसा कर लिया और यह उनकी सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि जैसे ही गुरु गोविंद सिंह और उनका परिवार आनंदपुर से बाहर निकले, मुगल फौज उनके पीछे लग गई। भागते हुए कुछ ऐसा हुआ कि सिरसा नदी पर गुरु गोविंद सिंह का परिवार बिछड़ गया। उनके दो बेटे जोरावर सिंह और fateh singh और गुरु गोविंद सिंह की मां माता गुजरी पीछे छूट गईं। वहीं गुरु गोविंद सिंह अपने बड़े बेटे के साथ आगे निकल गए। अगली सुबह गंगू नाम का एक पुराना सेवक उनके पास पहुंचा और ये कहकर उन्हें अपने घर ले गया कि गुजरी जी अपने पोतों के साथ उनके घर में ज्यादा सुरक्षित रहेंगी। गुजरी जी जब सो रही थी तब गंगू ने उनके झूले से सारा सोना चुरा लिया और अगली सुबह बोला कि चोर आए थे। इतना ही नहीं, उसने पैसों के लालच में कोतवाली जाकर गुजरी जी और गुरु गोविंद सिंह के बेटों की जानकारी भी कोतवाल को दे दी। वहां इन लोगों को गिरफ्तार करके सरहिंद पहुंचाया गया। वहां पर वजीर खान ने गुजरी जी, जोरावर सिंह और फतेह खान को कैद खाने में डलवाया, जिसे उस वक्त ठंडा बुर्ज कहा जाता था, क्योंकि इस कैद खाने में सिर्फ सलाखें थीं जिसमें रात भर ठंडी हवा चलती थी और जो कोई भी कैद खाने में होता ठंड से उसका हाल बेहाल हो जाता। कहते हैं कि गुरु गोविंद सिंह के एक शिष्य बाबा मोतीराम बच्चों और माताजी के लिए दूध लेकर वहां पहुंचे। ऐसा करने की सजा में बाबा मोतीराम और उनके पूरे परिवार की हत्या कर दी गई। एक रात जेल में बिताने के बाद अगली सुबह गुरु गोविंद सिंह की मां और उनके बेटों को नवाब वजीर खान के सामने पेश किया गया। एक किस्सा ये भी है कि जब तीनों लोग दरबार में पहुंचे तो वहां पर बड़ा गेट बंद करके छोटा गेट खुला हुआ था, जिससे सर झुकाकर अंदर जाना पड़ता, लेकिन जोरावर और फतेह ने सर झुकाने से इनकार कर दिया। सिर्फ इतिहासकारों का कहना है कि नवाब वजीर खान ने दोनों को इस्लाम कबूल करने के लिए कहा तो दोनों ने इस्लाम कबूल करने से हरगिज़ मना कर दिया, जिसके बाद उन दोनों को जिंदा ही दीवार में चुनवा दिया गया। उस वक्त जोरावर सिंह की उम्र मात्र 9 साल और fateh singh की उम्र मात्र 7 साल थी, यानी उस समय दोनों ही बहुत छोटे बालक थे, पर उस उम्र में भी उन्हें पता था कि क्या सही है और क्या गलत। इस घटना के कुछ ही समय बाद गुजरी जी की मौत हो गई। तब सरहिंद में एक सेठ तोडरमल हुआ करते थे, जिन्होंने वजीर खान से दरख्वास्त करी कि वो दोनों बच्चों और माता जी के अंतिम संस्कार के लिए कुछ जमीन दे दें। तब वजीर खान ने उनसे कहा था कि जितनी जमीन वो चाहे ले सकते हैं, बस शर्त है कि उसकी कीमत देने के लिए वो तैयार रहें। तब तोडरमल ने जमीन का दाम पूछा तो वजीर खान ने कहा कि उसे जितनी जमीन चाहिए उसे सोने के सिक्कों से ढकना होगा और वही जमीन का दाम होगा। तोडरमल तैयार हो गए। जब सिक्कों से जमीन को ढका गया तो वजीर खान ने सिक्कों को सीधा रखने के लिए कहा ताकि ज्यादा से ज्यादा सिक्के जमा हो सकें। जिसके बाद अंतिम संस्कार के लिए जमीन ली गई। जिस जगह पर दोनों बच्चों का अंतिम संस्कार हुआ वो जगह आज गुरुद्वारा श्री ज्योति स्वरूप साहब के रूप से जाना जाता है। दोनों बच्चों और माताजी की मृत्यु की खबर जब गुरु गोविंद सिंह को मिली तो उस वक्त वो मच्छीवाड़ा के जंगलों में थे। कहते हैं कि ये बात सुनकर उन्होंने तीर की नोक पर एक पौधा जमीन से उखाड़ा और कहा कि यह घटना मुगल साम्राज्य के अंत का कारण बनेगी। और ये बात काफी हद तक सही भी साबित हुई, क्योंकि 1707 में aurangzeb की मृत्यु के बाद मुगल शासन लगातार कमजोर होता चला गया, क्योंकि सरहिंद में गुरु गोविंद सिंह के बच्चों की मौत ने वहां के लोगों में आक्रोश भर दिया था। साल 1709 में गुरु गोविंद सिंह के बच्चों की मौत का बदला भी लिया गया और जिस शख्स ने यह बदला लिया उसका नाम था बंदा सिंह bahadur. जहां 1709 में बंदा bahadur ने सरहिंद के कस्बे समाना पर हमला किया और वहां के किसानों ने उन्हें घोड़े और धन भी उपलब्ध कराए। और इस चीज का जिक्र मशहूर इतिहासकार हरिराम गुप्ता की किताब later Mughal history of Punjab में किया गया है, जिसमें लिखा है कि सामना पर हमला करने की वजह यह थी कि 34 साल पहले गुरु teg bahadur का सर कलम कराने वाला और guru gobind singh के लड़कों को मारने वाला व्यक्ति वजीर खान उसी शहर में रह रहा था। साल 1710 को हुई लड़ाई में बंदा bahadur के भाई fateh singh ने वजीर खान को मार गिराया। इस जीत के बाद बंदा bahadur ने सरहिंद के किले पर हमला करते हुए उसे मिट्टी में मिला दिया। बंदा bahadur ने इसके बाद सरहिंद में सिख साम्राज्य की नींव रखी और guru gobind singh के नाम के सिक्के भी जारी किए। लेकिन इत्तेफाक देखिए, जिस बंदा bahadur ने मुगल की ईंट से ईंट बजा दी, उनकी मौत भी इस्लाम धर्म ना कबूल करने के कारण ही हुई थी। तो ये था इतिहास। लेकिन इसी इतिहास से प्रेरित होकर 9 जनवरी साल 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह ऐलान किया था कि अब से हर 26 नवंबर को वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाएगा, क्योंकि यही वो तारीख है जिस दिन सिखों के 10वें गुरु गुरु गोविंद सिंह के दोनों बेटों fateh singh और जोरावर सिंह की मृत्यु हुई थी। और इनकी मृत्यु का बदला किस तरह से लिया गया वो तो आप देख ही चुके हैं। बाकी उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से काफी कुछ जानने का मौका मिला होगा। अब आपका इस पर क्या कहना है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इस तरह की वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।